एक तो है दिवाली, ऊपर से शुरू हो रही है ठंड और ठंडे से मौसम में पसंद आता है सबको मूंग दाल का हलवा। तो कौन-कौन है आप में से जिसका moong dal halwa बिल्कुल अच्छा नहीं बनता है और मुश्किल लगता है? इंस्टेंट मूंग दाल के हलवे की रेसिपी भी मैंने डाली हुई है, बट ये है और तरीके से, ट्रेडिशनल वे से। हाफ कप मूंग दाल को मैंने भिगो दिया था पाँच से छः घंटे पहले। आप ओवरनाइट सोक भी कर सकते हो। अच्छे से इसको वॉश कर लीजिए और बस इसको ना पानी अच्छे से, जो इसका वाइट पानी है ना, एक बार तो भिगाने से पहले ही दो तीन बार वॉश कर दीजिए और फिर भीगने के बाद इसको जार में शिफ्ट करिए और जो एक्स्ट्रा पानी जार में भी है ना उसको भी निकाल दीजिए। ये देखिए मैंने निकाल दिया बिल्कुल पानी और पीस लिया, क्योंकि ना मूंग की दाल में खुद ही पानी बहुत होता है। तो ये निकाल लिया है हमने। तो मैं बता दूँ ये हाफ कप दाल भिगोई थी हमने। इस तरह से ये देखिए फ्लफ़ी सी दाल हो गई है। और इधर ना हम चाशनी बना लेते हैं। आधा ही कप मैंने लिया है चीनी का, मेजरमेंट्स ध्यान से सुन लीजिए। आधा ही कप मैंने लिया है पानी का। बहुत ही अच्छा आपका हलवा बनेगा, आप इस वे से ट्राई करेंगे तो बिल्कुल जैसे हलवाई का होता है ना, बिल्कुल वैसे ही टेस्ट देता है। और साथ में ना थोड़ा सा फूड कलर डाल दिया है, आप चाहो तो यहाँ केसर डाल सकते हो। आधा ही कप हमने घी लेना है, बट एकदम से नहीं डालना है। एक बार मैंने एक चम्मच घी का डाला है। तो अब यहाँ पे एक चम्मच सूजी, एक से डेढ़ चम्मच सूजी का डाल लीजिए, इससे बहुत ही अच्छा हलवा बनता है। और एक चम्मच मैं डालूंगी यहाँ पे बेसन का। इनको थोड़ा सा भून लेना है हमने, आ, मतलब भून करना, फिर हमने उसमें डालना है जो भी हमने बैटर पीसा हुआ है। इससे क्या होगा ना, जो आपका जो हलवा है नीचे नहीं चिपकेगा, क्योंकि मूंग दाल जैसे ही जितना मर्जी घी डाल लीजिए, आपका जो सारा घी है वो पी जाएगी। ये जो मेरा कढ़ाई है ना, लोहे की है चाहे, बट ये नॉन स्टिक का जैसे ही काम करती है। सारा जो हमने बनाया हुआ था ना मिक्सचर, वो डाल दिया, साथ में थोड़ा सा घी डाल दिया। जो आधा ही कप मैं घी का यूज़ कर रही हूँ, धीरे धीरे करके ऐड कर रही हूँ। तो बस इसको अब चलाते रहना है बहुत अच्छे से। मेरा जो स्पैचुला है ना वो ठीक नहीं है, वो लोहे का ही, साथ में स्टील का ही लेना पड़ेगा, क्योंकि कढ़ाई है लोहे की मेरी। तो अच्छे से बस चलाते जाइए अब इसको फटाफट से, क्योंकि अब देखिए सारा घी पी चुका है ये, जितना भी मैं डाले जा रही हूँ। तो बट इसको बड़ी हिम्मत से और बहुत तेज़ आंच मत कीजिए, नहीं तो आपका हलवा जल जाएगा। इसको अच्छे से हिलाइए और बर्तन आप वही लीजिए जिसमें ना आपकी चीज़ चिपकती नहीं है, चाहे वो लोहे की कढ़ाई है, चाहे वो आपका कोई भी नॉन स्टिक पैन है। तो ये देखिए घी मैं धीरे धीरे ऐड करती जा रही हूँ और नहीं कर रही हूँ, हाफ ही कप घी का यूज़ कर रही हूँ। ध्यान रखिए जितनी मेजरमेंट मैं बता रही हूँ बिल्कुल उस तरीके से बनाएंगे तो आपका परफेक्ट हलवा बनेगा।
और Diwali ki mithaian I hope आपने बनानी शुरू कर दी होंगी। तो अभी ये देखिए इस तरह से वो फिर भी नहीं हिल रहा था, मेरे आज स्पैचुला सेट नहीं आ रहे हैं। तो मैंने इस तरह से ये देखिए अच्छे से इसको बहुत अच्छे से हिलाते जाइए हिलाते जाइए। इसको भुनाई में लगभग लग जाते हैं दस मिनट, सेम आंच पे भूनते जाइए, कच्चा नहीं रहना चाहिए, हल्का सा ब्राउनिश। ये देखिए ये चौथी पांचवी बार उसी घी को अब मैं निकाल रही हूँ कप में से, थोड़ा सा गरम halwa मिक्सचर डाल के, मूंग दाल मिक्सचर डाल के अच्छे से इसको चलाते जाइए चलाते जाइए। आप में से कितने लोगों को पसंद है ये halwa? यहाँ ना हलवाई यूज़ करते हैं, मावा का भी यूज़ कर सकते हो आप बहुत, बट मावा से ना बहुत थिक हो जाता है, हैवी हो जाता है। आम अगर घर पे जा खाना है ना तो बहुत ही बढ़िया halwa बनता है। इधर हमारी चाशनी भी तैयार हो गई है, ये देखिए। और मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा इलायची पाउडर, जो कि बहुत ही यूनिक टेस्ट देता है। लाइट चली गई है, कोई लाइटनिंग का अरेंजमेंट नहीं है, तो बस इतने में ही लाइट है, आ गई है हमारी। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं। मैंने वीडियो बीच में से काटी नहीं। तो ये देखिए अब मैं जो भी कटे हुए ड्राई फ्रूट्स हैं वो डाल दीजिए, क्योंकि ना वो घी काफ़ी गर्म हो जाता है मूंग दाल के हलवे में। तो इस तरह से फिर बादाम भी बीच में ही भुन जाएंगे हमारे। तो इस तरह से जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद है ना आप डाल लीजिए। कलर देखिए पहले ही कितना प्यारा आया है भुनकर, और ऊपर से हमने कलर और भी डाल रखा है। मैंने डाला है हल्का सा जो तंदूरी कलर होता है ना वो डाला है। आपकी विश है, आप केसर भी घोल कर खूब सारा केसर डाल सकते हो, it's all up to you. तो ये देखिए ये हमारा काफ़ी भुन गया है, बहुत प्यारा सा कलर आ गया है। लगभग 10 से 15 मिनट हो गए हैं मुझे इसको भूनते हुए। अब चाशनी ऐड कर दूंगी, कोई तार वाली चाशनी नहीं है, ये नॉर्मल चाशनी है। अब देखिए और सिम कर तेज कर लिया थोड़ा सा, फटाफट से चलाएंगे। नीचे नहीं लग रहा है, आप देख सकते हो पूरा टाइम ये नीचे नहीं लगा है। कढ़ाई मेरी बिल्कुल साफ़ है। अच्छे से चलाइए और परोसिए पिस्ता बादाम के साथ। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी ज़रूर बताइएगा, और halwa कौन सा आपका फेवरेट है और आप कहाँ से मेरी वीडियोस देखते हैं प्लीज़ ये भी ज़रूर बताइएगा। और मिठाइयों की Recipes देखना मत भूलिएगा। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है, वीडियो को लाइक नहीं करा तो प्लीज़ कर दीजिए। Thank you so much for watching. Stay blessed, stay tuned.